फाइनली फ्रेंड जो है बिहार बेल्ट्रॉन के माध्यम से जो है प्रोग्रामर की बहाली का जो है ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू कर दिया गया है। कैसे आपको जो फॉर्म को अप्लाई करना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। तो बिहार बेल्ट्रॉन के माध्यम से जो है प्रोग्रामर की बहाली निकाली गई है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको फॉर्म कहां से भरना है, कौन से लिंक से आपको फॉर्म को भरना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको जो एक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है ds helping forever dot com की वेबसाइट पे दिए गए लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से जो है पेज ओपन होगा। इस पेज पे आपको सारी जानकारी जो है इस भर्ती के बारे में पता चल जाएगा। यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखिए, तो यहाँ पे आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने बिहार बेल्ट्रॉन की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होगा और यहाँ देखिए 12 जून के डेट में प्रोग्रामर रजिस्ट्रेशन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इस प्रकार से जो लोडिंग लेगा आपको वेट करना है। इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ेंगे, क्लोज करेंगे, इसके बाद अगेन इंस्ट्रक्शन खुलेगा, पढ़ेंगे, क्लोज करेंगे और यहाँ से आपको देखिए फॉर्म स्टार्ट हो गया। अब यहीं से आपको फॉर्म को भरना है। अभी मैं आपको बता देता हूँ फॉर्म कैसे भरना है। फिलहाल हम जो है इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको बताते हैं कि कौन लोग फॉर्म को भरेंगे। तो फॉर्म भरने के लिए फ्रेंड्स आपको न्यूनतम जो है शैक्षणिक योग्यता बताई गई है कि अगर आपने जो है बीटेक किया हुआ कंप्यूटर साइंस से तो आवेदन दे सकते हैं, या बीई किए हैं, या एमसीए किए हैं, या बीसीए इंजीनियरिंग किए हैं सीएस से, या एमएससी आईटी किए हैं तो फॉर्म को आवेदन करेंगे। उम्र सीमा जो है न्यूनतम 1 अगस्त 2022 को 21 और मैक्सिमम 60 वर्ष आपकी है तो फॉर्म को आवेदन दे सकते हैं। इसके बीच का डेट ऑफ बर्थ बोला गया है। फॉर्म भरने के लिए आपको जो है एक हजार रुपए लगेंगे जनरल को, ईडब्ल्यूएस को, बीसी ईबीसी को, और बाकी जो कैंडिडेट्स है जैसे विकलांग है या महिला है, बिहार के स्थायी निवासी, एससी एसटी है, तो उनको जो है ढाई सौ रुपए एप्लीकेशन फी देने होंगे फॉर्म भरने के लिए। तो बाकी की जानकारी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इसमें सबसे पहले आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और उसके बाद से आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये यहाँ पे जो है मैंने ओवरऑल जानकारी दिया। भाई अंत कैसे फॉर्म को भरना है। तो फॉर्म भरने के लिए आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही इस प्रकार से जो है फॉर्म खुलेगा। यहाँ पे आपको अपना जो है फर्स्ट नेम लिखना है, जो भी आपका नाम है, या first name, middle name, last name, इस तरह से आपको लिखना है। पूछ रहा है क्या आपने अपना कभी नाम चेंज किया, चेंज किया तो हाँ करेंगे, नहीं किए हैं तो नो करेंगे। अगर चेंज किए तो यस करके अपना चेंज नाम बताएंगे, नहीं तो नो कर देंगे। अदर स्टेट वाले भी फॉर्म यहाँ पे भर सकते हैं। यहाँ से आपको डेट ऑफ बर्थ भी आपको चूज करना है, डेट ऑफ बर्थ जो भी आपका है यहाँ से जो है डेट ऑफ बर्थ की चॉइस कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर बताना है, mobile number, confirm mobile number, यहाँ अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर देना चाहते हैं दीजिए, वरना इसे छोड़ दीजिए। ईमेल एड्रेस आपको लिखना है, यहाँ पे दोबारा ईमेल एड्रेस को लिखना है। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल ईमेल पे ओटीपी जाएगा। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करते ही देखिए इस प्रकार से कैप्चा आएगा। पहले भरने के लिए आप कैप्चा को भरेंगे, जैसे जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, छोटा बड़ा स्मॉल नंबर, सबमिट करेंगे तो आपके मोबाइल और ईमेल दोनों पे ओटीपी जाएगा। ओके करेंगे। ओके करते ही यहाँ देखिए बोल रहा है कि मोबाइल वाला ओटीपी यहाँ लिखिए, वैलिडेट करिए, ईमेल वाला ओटीपी यहाँ लिखिए और वैलिडेट करिए। वैलिडेट करने के बाद यहाँ आपको एग्री करना है और इस कैप्चा कोड को भर के रीवेरीफाई पे क्लिक करना है। रीवेरीफाई पे क्लिक करते हैं इन सबको जो है वेरीफाई कर लेना है और सबको इसको टिक कर देना। अगर गलती है तो आप सुधारिएगा, नहीं गलती है सब चीज सही है तो यहाँ पे वेरीफाई करने के बाद से सबमिट करेंगे। सबमिट करते हैं आपको ओके करना है। ओके करते हैं फ्रेंड्स आपका फॉर्म यहाँ पे सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो जाता है। देखिए रजिस्ट्रेशन हो चुका, आपका रजिस्ट्रेशन आईडी मिल चुका है। आप इसे क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद से यहाँ पे आपकी जानकारी शो होगी। अब यहाँ पे आपको गो टू एप्लीकेशन कॉर्नर पे देखिए मिल रहा है, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपको वेट करना होगा थोड़ी देर, इस तरह से इंस्ट्रक्शन खुलेगा, पढ़ेंगे, क्लोज करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है और जानकारी भरनी है। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए आपको पूछ रहा है मैरिड है कि अनमैरिड है, ये बता देंगे। फादर्स नेम बताएंगे, मदर्स नेम बताएंगे। उसको से नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपका पोस्ट नेम ऑलरेडी चूजन है, यहाँ पे नेशनलिटी बताना है आपको, Are you domicile of Bihar, Bihar के निवासी हैं तो हाँ करेंगे। और यहाँ पर रिजर्वेशन कैटेगरी अपना बताएंगे कि आप जनरल हैं, ईडब्ल्यूएस है, बीसी वन है कि बीसी टू है, एससी एसटी, किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। मान लीजिए आप जो है ईडब्ल्यूएस चूज किए तो आपको अपना जो है सर्टिफिकेट इश्यू अथॉरिटी, मतलब किसके द्वारा सर्टिफिकेट बनवाए हैं, सर्कल ऑफिसर के द्वारा या आरओ के द्वारा, रेवेन्यू ऑफिसर। और यहाँ से आपको इशू डेट आपको चूज कर लेना है, कब आपने जो है अपना जाति सर्टिफिकेट बनवाया हुआ है। यहाँ मंथ और ईयर चूज करना है बस, और सर्टिफिकेट का सीरियल नंबर आपको लिख देना है। अगर आप जो है बीसी वन से आते हैं तो बीसी वन चूज करेंगे और अपना जो है कैटेगरी सर्टिफिकेट यहाँ पे लगा देंगे। फिर आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी यहाँ पे लगाना है। तो जो लोग बिहार के निवासी है वो अपना जाति निवास यहाँ पे लगाएंगे, लेकिन वही जनरल कोई है तो उनको जो है यहाँ पे केवल जो है डोमिसाइल लगाना है, जाति नहीं लगाना, क्योंकि जनरल का जाति बनता नहीं है। इस तरह से आप देख सकते हैं, तो इस तरह से मांगा जा रहा है, तो आप अपने अकॉर्डिंग भर लेंगे। एक आइडेंटिफिकेशन मार्क्स मतलब जो है विजिबिलिटी, मतलब बॉडी में एक पहचान, मतलब जैसे तिल का निशान, कटा का निशान या जला का निशान, कुछ भी आप यहाँ पे बताएंगे आपके बॉडी में क्या जो है विजिबिलिटी मार्क्स है। एक चीज और, मान लीजिए सपोज आप जो है डोमिसाइल नहीं है बिहार के, तो आप यहाँ पर नो करेंगे और यहाँ पूछ रहा है कि किस राज्य से आप बिलोंग करते हैं, तो अपना जो है राज्य चूज यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से आएगा। देखिए चूज करने के बाद से रिजर्वेशन कैटेगरी आपका जनरल हो जाएगा, मतलब आपको रिजर्वेशन यहाँ पे नहीं मिलेगा अदर स्टेट वालों को। अब ये पूछ रहा है do you have a PAN card, एक देखो आपको मैंडेटरी है वन आईडी प्रूफ चूज करना, इसमें से कोई भी आईडी प्रूफ आपको चूज करना ही करना है, मैंडेटरी। यहाँ लिखिए नोट में लिखा हुआ है कि please enter valid ID details, ID original ID proof will be required, stage of requirement. आपको यहाँ पे किसी एक आईडी प्रूफ को देना मैंडेटरी है। तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि do you have a PAN card, yes करेंगे, पैन कार्ड का नंबर लिखेंगे, पेन पे जैसा नाम है वैसा लिख देंगे। अगर नहीं है पैन कार्ड नो कर देंगे, रियल है तो डीएल को यस करेंगे और डीएल की जानकारी यहाँ पे भर देंगे, नहीं है तो इसे भी आप नो कर देंगे। अगर आपके पास जो है वोटर आईडी कार्ड है तो वोटर आईडी कार्ड चूज करेंगे, मतलब कोई चारों में से कोई एक आईडी प्रूफ आपको यहाँ पे देना मैंडेटरी है। तो हम इस किसी एक को जो है यस करके वोटर आईडी कार्ड को या पैन कार्ड को किसी को यस करके आप जो है दे सकते हैं। अगर दोनों देना चाहते हैं दोनों भी आप दे सकते हैं, इस तरह से देख रहे हैं ना। और यहाँ एग्री करेंगे और यहाँ सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते ही अब अगले स्टेप में कुछ एडिशनल जानकारी आपसे पूछी जाएगी, जैसे कि यहाँ पूछ रहा है कि आप विकलांग है चालीस परसेंट या उससे ज्यादा, तो यस करेंगे और अपनी विकलांगता के बारे में यहाँ पे बता देंगे, नहीं है तो आप यहाँ पे नो कर देंगे। इसकी वजह से आपसे पूछ रहा है कि क्या आपके अगेंस्ट कोई एफ आई आर वगैरह रजिस्टर्ड है, यस नो में आपको बतानी है। क्या आप जो है अरेस्ट किए गए हैं क्रिमिनल केसेस में, यस नो में बतानी है। तो आपके निगेटिविटी के बारे में पूछ रहा है, ये भी आपको जो है कन्विक्टेड किया गया है लॉ या एनी क्रिमिनल केसेस में, यस नो में आपको बताना है। आपके अगेंस्ट कोई भी यहाँ पे जो है प्रोसीडिंग हुआ है सीआरपीसी, यस नो में आपको बता देंगे। ये भी आपको यस नो में कॉलेज या स्कूल से आपको जो है यूनिफॉर्म ये सब जो चार्ज वगैरह किए गए क्रिमिनल केसेस के बारे में आपसे पूछ रहा है, तो आप यहाँ पे पढ़ेंगे अपनी जानकारी को और नो कर देंगे सबको। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अगले स्टेप में आपका जो है एड्रेस फिल करना है, तो जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है, जैसे आप विलेज लिख दीजिएगा, जो भी आपका विलेज है, मैं एग्जाम्पल तो भर रहा हूँ, पोस्ट यहाँ लिख देंगे, जो भी आपका पोस्ट है। यहाँ पे अपना थाना भी आप यहाँ लिख सकते हैं, जो भी आपका थाना वो आप यहाँ लिख देंगे एड्रेस में अच्छे से। और अगर आप शहर से आते हैं तो शहर में जैसा एड्रेस होता है आपका आधार कार्ड पे या वोटर आईडी कार्ड पे, अच्छे से जानकारी को लिखेंगे। फिर यहाँ आपका India chosen already, state chosen है, यहाँ डिस्ट्रिक्ट आपको बताना है कौन से डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं, फिर पिन कोड लिखेंगे। और ये पूछ रहा है कि आपका कोरस्पोंडेंस एड्रेस यहाँ बताइए, तो कोरस्पोंडेंस एड्रेस भी आपको मैनुअली यहाँ पे लिखना होगा। सेम है तो सेम सेम लिख दीजिएगा, अलग है तो अलग अलग दोनों में लिख सकते हैं। तो परमानेंट एड्रेस होता है जो आपका स्थायी पता होता है और कोरस्पोंडेंट एड्रेस होता है मतलब प्रेजेंट मतलब अस्थायी पता। इसके से यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट करनी है। सेव एंड नेक्स्ट करते ही अगले स्टेप में अब आपको जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी भरनी है। तो यहाँ पे आपको दसवीं की जानकारी भरेंगे, दसवीं का बोर्ड का नाम, इंस्टीट्यूट या स्कूल का नाम, यहाँ पे परसेंटेज है कि सीजीपी है कि ग्रेड है, जो भी है उसको चूज करेंगे, उसके अकॉर्डिंग जानकारी यहाँ पे भर देंगे, परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। पासिंग यहाँ पे बता देंगे कि कब आपने जो है मैट्रिक पास किए हुए हैं। फिर आपको जो है बारहवीं की जानकारी भरनी है, बारहवीं बोर्ड का नाम, इंस्टीट्यूट या स्कूल का नाम, सब्जेक्ट बताएंगे, ऑल सब्जेक्ट यहाँ पे चूजन एक ही ऑप्शन आ रहा है चूज कर लेंगे। उसी तरह से परसेंटेज है कि सीजीपीए है कि ग्रेड है, जो भी है अपने अकॉर्डिंग यहाँ चूज करेंगे और यहाँ बता देंगे, उसके से पासिंग ईयर चूज कर लेंगे। फिर आपको ग्रेजुएशन की जानकारी भरनी है एंड पोस्ट ग्रेजुएशन की डिटेल्स भरनी है। आप यहाँ पे बताएंगे कि क्वालिफिकेशन डिग्री क्या है आपका। तो यहाँ देखिए जो यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो यहाँ पे आएगा। आपने बीटेक किया हुआ है सीएस से तो बीटेक चूज करेंगे, बीई किया हुआ है तो वो चूज करेंगे, बीएससी इंजीनियरिंग किया हुआ है सीएस से तो वो चूज करेंगे, एमसीए किए तो एमसीए या एमएससी IT किए तो वो चूज करेंगे। तो जो आप चूज किए हैं उसको आप क्या करेंगे यहाँ से चूज करेंगे। अब यहाँ पे इंस्टीट्यूट पास्ट फ्रॉम, कहाँ से आपने जो है ये कोर्स किया हुआ है आप यहाँ पे बता देंगे। सब्जेक्ट कौन सा है, ऑल सब्जेक्ट या अदर, अपने अकॉर्डिंग बता देंगे। ऑल सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी स्ट्रीम चूजन है। उसके बस यहाँ पे आपको month and year of passing, क्योंकि देखिए होता क्या है ना कि बीटेक कोई सीएस किया ना तो भतेड़े सब्जेक्ट होते हैं उसमें पचास साठ सब्जेक्ट, तो कैसे वो चूज कर सकता है, कैसे वो बता सकता है कि ये सब्जेक्ट वो सब्जेक्ट, यहाँ पे लिखना भी बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे ऑल चूज कर रहे हैं क्योंकि हमने स्ट्रीम ऑलरेडी चूजन किया। मान लीजिए हम अदर चूज करते हैं तो अदर भी यहाँ पे लिखने का आ रहा है ऑप्शन, बट वो हमें नहीं लगता कि सही रहेगा। आप ऑल चूज कर लीजिए, बीटेक में जितने भी सब्जेक्ट होते हैं वो आ जाएंगे। अब यहाँ पे date of and year of passing बता देंगे और परसेंटेज है कि सीजीपीए है अपने अकॉर्डिंग जो है बता देंगे और कितना में कितना आपका मिला है ये बताएंगे, तो परसेंटेज या सीजीपीए जो भी है आ जाएगा। अदर हायर क्वालिफिकेशन है तो बताएंगे, नहीं है तो इसे आप छोड़ देंगे, मैंडेटरी नहीं है। कहीं पे आप काम किए हैं, एक्सपीरियंस है आपके पास तो अपना एक्सपीरियंस ऐड कर सकते हैं, नहीं है तो आप इसे एजिट छोड़ देंगे, कोई मैंडेटरी नहीं है। फिर यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते ही अगले स्टेप में आपको सिटी प्रीफरेंस आएगा, जो कि आपको पटना में ही एग्जाम सेंटर देखने को मिलेगा। सिर्फ पटना ही यहाँ पे चूजन रहेगा ऑलरेडी, बिहार पटना आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे आपको ओके करना है। अब आपको देखिए यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है। डॉक्यूमेंट्स में क्या अपलोड करनी है, यहाँ पे पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है और व्हाइट बैकग्राउंड का कलर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है। मिनिमम पचास मैक्सिमम अस्सी के बी के बीच होना चाहिए। और यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करनी है, जो कि ये भी पचास से अस्सी के बी के बीच होना चाहिए। दसवीं क्लास का सर्टिफिकेट और दसवीं क्लास का मार्कशीट, ये दोनों अलग अलग होता है, आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। अगर किसी के पास सर्टिफिकेट नहीं है दसवीं क्लास का, सिर्फ मार्कशीट है, तो दोनों में जो है आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं दसवीं का। उसी तरह से बारहवीं का जो है सर्टिफिकेट मार्कशीट अपलोड करनी है। फिर यहाँ पे ग्रेजुएशन का भी सर्टिफिकेट एंड ग्रेजुएशन का मार्कशीट अपलोड करनी है। और यहाँ पे आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र अपलोड करनी है। अगर कोई बंदा जो है S C S T E W S या B C one B C two से फॉर्म भरता तो अपना जो है यहाँ पे जाति सर्टिफिकेट अपलोड करता, तो यहाँ पे उनको अपना जाति सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ता। या non criminal related certificate to be uploaded here applicable other relevant document section, मतलब आप अगर आप जो है B C one B C two से आते हैं तो आपको एनसीएल बनवाना होता है, आप सबको भी पता है, तो आपको अदर रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स में जो है अपना एनसीएल जरूर यहाँ पे अपलोड कर लीजिएगा। इसकी वजह से आपका अमाउंट यहाँ शो होगा, कितना रुपया आपको फी लग रहा है, यहाँ पे आपको चूज करना है ऑनलाइन मोड, यहाँ सबको डिक्लेयर कर देना, इस प्रकार से डिक्लेयर कर देंगे। उसकी वजह से इस कैप्चा कोड को यहाँ भरेंगे।
और प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। प्रीव्यू पे क्लिक करते ही सारी जानकारी खुल के आएगी कि जो भी अपने जानकारी भरा है वो सब चीज सही है कि नहीं है। अगर कुछ भी उसमें गलती है तो आप उसे सुधारेंगे यहाँ बैक जाके, ठीक है ना, कट कर देंगे कॉर्नर पे, बैक जाके सुधारेंगे। अगर गलती है तो सुधार लीजिएगा, नहीं गलती है तो यहाँ पे सबमिट करेंगे। अब यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है वो देखिए यहाँ पे क्लिक here to upload पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे भी आपको जो है जानकारी बताएगा कि किस तरह से जो है आपका फोटो होना चाहिए, यहाँ पे सारी जानकारी बताई गई है। आपको यहाँ पे क्लिक करना है ब्राउज पे, जो भी आपका फोटोग्राफ है उस फोटोग्राफ को आप यहाँ चूज करेंगे, ओपन करेंगे। ओपन करते हैं देखिए आपका फोटोग्राफ इस तरह से अपलोड हो जाएगा इस तरह से। अब यहाँ इसे क्लोज कर देंगे, यहाँ देखिए इस तरह से आ गया ग्रीन करके। अब यहाँ पे जब भी आप फोटोग्राफ अपलोड कर देंगे, जो भी डॉक्यूमेंट्स आप मांगेंगे वो सारा चीज अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद से यहाँ देखिए व्यू अपलोड फोटो का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। इस पे व्यू करके एक बार जरूर आपको देखना है, नहीं देखेंगे ना तो फिर आप यहाँ पे सबमिट करेंगे तो एरर आएगा, ध्यान रहे। तो जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे उन सभी को एक बार व्यू यहाँ बटन बन जाएगा अपलोड करने के बाद, इस पे क्लिक कर करके जो है देख लेंगे। इसी तरह से सिग्नेचर को भी अपलोड करके देख लेंगे, दसवीं क्लास का सर्टिफिकेट, मार्क्स सबको अपलोड कर करके देखना है आप। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है सबमिट करना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा, आपको पेमेंट गेटवे पर लेकर जाएगा, वहां पे पेमेंट जमा करेंगे जो भी आपका फी लग रहा है, और उसके बाद से hard copy final print out निकाल के अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। तो इस प्रकार से हमने फ्रेंड्स डिस्कशन किया कि बिहार बेल्ट्रॉन में जो वैकेंसी निकाली गई है प्रोग्रामर की, उसके लिए फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, हमें दी जाए तो और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।